वहीं मुंबई से एक बड़ी कबर आ रही है मुंबई में हाई कोट के जस्टिस अमिद बोरकर के चेमबर में आज चुकरवार दोपर को एक अचानक बड़ा साब दिखाई देने से हरकम मज गया बताया जा रहा है कि कोविट के चलते अदालत की कारियवा ही वर्चूल तरीके से जारी है प्राप्तो जानकरी के मुताबिक साब दिखने के बाद तुरंत सरपमित्र को बुलाया गया जिसके पशाद साब को पकड़ लिया गया और वहां मौजद करमचारी उन्हे राहत की सास ली बॉंबे हैकोट में शुकरवार को जज़ के चेंबर में साप मिलने से हडकम्प मच गया इस घटना के बाद से जजो की सुरक्षा पर भी सवाल उठाया जा रहा है मिली जानकारी के अनुसार साड़े चार से पाच फिट लंबा ये साप यहां मिला था उस समय जज अपने कक्ष में मौजुद नहीं थे यह साप विशेला नहीं था साप के मिलने के बाद कोर्ट के करमचारियों ने पुलीस को इसकी सूचना दी इसके बाद गैर सरकारी संगटन सर्पमित्र से संपर्क किया गया उनके एक करमचारी ने साप को पकड़ दिया उनने बताया कि साप को पकड़ने के बाद जंगल में छोड़ दिया जाएगा बता दे कि इस तरह कि ये कोई पहली गटना नहीं है इससे पहले 2018 में नवी मुंबई में भी एक जचपर साप ने हमला कर दिया था अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है फ्लाइवी एविएशन अकाडमी एक ऐसा इंस्टिटूट है जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मैंजमेंट साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे benefits आप पास सकने है फ्लाइवील एविएशन अकाडमी, one degree, three job opportunities फ्लाइवील एविएशन अकाडमी, gives you a degree or diploma with a job फ्लाइवील एविएशन अकाडमी, 365 गानी नगर, LAD College Square, beside Karnataka Bank Nagpur व्लाइवील एविओन …!